Hello my dear student, my name is Sheikh Saddam and I welcome you all on my YouTube channel Golden Tutorial. और आज का हमारा टॉपिक है जंगल डायरी। तो जंगल डायरी आप लोग ने नाम देखकर ही पहचान गए होंगे कि इस चैप्टर के अंदर कुछ जंगल की कहानियों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो यस राइट, आपका अंदाज़ा बिल्कुल ठीक है। तो इस चैप्टर के जो लेखक है उनका नाम है अतुल धामनकर, जिनका जन्म 1972 के अंदर हुआ। तो 1972 के अंदर इनकी बर्थ हुई है। ओके, प्रसिद्ध वन्यजीवी संशोधक, लेखक आणि छाया चित्रकार। तो ये वन्यजीवन मतलब वाइल्ड लाइफ, संशोधक मतलब रिसर्चर, तो ये वाइल्ड लाइफ के रिसर्चर थे, राइट। और लेखक भी थे, जैसे कि इन्होंने इस चैप्टर को लिखा है तो वो लेखक हुए, छाया चित्रकार भी थे। ओके, त्यांनी गेल्या पंचवीस वर्षापासून ताडोबा अंधारी व्याघ्र प्रकल्प टी ए टी आरमध्ये वाघांचा अभ्यास केलेला आहे। तो इन्होंने 25 इयर्स ये जो टाइगर प्रोजेक्ट है इसके अंदर लगा दिए उनकी स्टडीज़ के बारे में, टाइगर के बारे में। ओके, वाघांचा मतलब टाइगर। ओके, तो यहाँ पे वही दिया है कि तो ताडोबा अंधारी ये जो है यहाँ पे उन्होंने अपने, अ, पूरा मतलब लाइफ लगाई, 25 इयर्स उन्होंने वहाँ पे स्पेंड किया टाइगर के बारे में पढ़ने के लिए। ओके, उसकी स्टडीज़ के बारे में कि मतलब वो, अ, एग्रेशन में कब होते हैं और मतलब काम कब होते हैं, उनके जो पंजे हैं, तो ये सारी चीज़ के बारे में उन्होंने तरह तरह की स्टडीज़ वहाँ पूरी की। राजस्थान, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड आणि गुजरातमधील अनेक उत्कृष्ट जंगलांना त्यांनी भेटी दिलेले आहेत। त्याची वाघ मृगकथा, नवरंग ग्रंथ, नवरंगाचे ग्रंथ, अ, अरण्याचे अंतरंग, Maharashtraतील वन्यजीवी, ताडोबा वाघांचे जंगल, जंगल डायरी, मार्ज मार्जरकर कथा ही वन्य जीवन विषयक पुस्तके प्रसिद्ध आहे। तो इन्होंने इतनी सारी जो है किताबें लिखी है जो कि वाइल्ड लाइफ के टॉपिक्स पे है। वन्य जीवन विषयक मतलब जो वाइल्ड लाइफ के टॉपिक के ऊपर है वो सारी पुस्तकें। ओके, और वही दिया हुआ है कि ये जो पश्चिम बंगाल, राजस्थान, उत्तराखंड, गुजरात, ये सब जो है यहाँ के जो जंगल है, ठीक है, तो उत्कृष्ट मतलब बहुत ही फेमस जंगल है, तो वहाँ पे जो है इनको भेंट दिलेली है, उस चीज़ के लिए उनको भेंट दी गई है। ओके, वो उसके रिलेटेड उन्होंने बहुत सारी स्टडीज़ और वहाँ पे पूरा टाइम उन्होंने स्पेंड किया है ये सब जगह पे उन चीज़ों के बारे में पढ़ने के लिए। ओके, प्रस्तुत पाठात लेखकाने जंगलाच्या डायरीतील काही अनुभव सांगताना जंगलातील प्राण्यांचे निरीक्षण करताना आलेले चित्तथरारक चित्तथरारक थरारक प्रसंगाचे वर्णन केलेले आहे। तसेच वाघिणीमध्ये दडलेले मातृत्वाचे रोमहर्षक वर्णन आलेले आहे। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि जो वाघिनी, वाघिनी मतलब क्या, जो फीमेल टाइगर होती है वो, और दडलेले मातृत्वाचे रोमहर्षक मतलब जो एक टाइगर की जो मदरनेस है वो उनके इसके अंदर उनको दिखाई दिया। अभी देखो शेर अगर हम लोग सोचते हैं या फिर शेरनी अगर हमारे मन में नाम आता है ऐसा कुछ, तो हम लोग को क्या लगता है, अरे बाप रे बाप ये हम लोग को मार डालेगी जान से, है ना। ऐसा कहीं पे भी एकदम रोरिंग करते हुए आएगी और आंख के ऊपर उड़ी मार के हमको खा जाएगी कच्चा एकदम। तो यही अगर ये जो अतुल धामणकर है वो क्या सोच रहे हैं देखो, तो उनको वहाँ पे क्या दिखी, उनके जंगल के अंदर एक शेरनी अपने बच्चे को माँ की तरह कैसे प्यार कर रही है, वो चीज़ उनको वहाँ दिखाई दी। तो ये पूरे चैप्टर में तो उन्होंने क्या है, प्राण्यांच्या निरीक्षण, जो मेमोरीज होती है, जो उन्होंने ऑब्जर्व किया, ऑब्जर्व करने के बाद में उनको क्या क्या दिखाई दिया, तो वो चीज़ को उसका चित्र चित्तथरारक प्रसंग, चित्तथरारक प्रसंग मतलब इमोशन, एक्साइटमेंट, सारी चीज़ जो मतलब उनको टाइगर को देखने के टाइम पे हुई थी, तो सारा जो एक्सपीरियंस है उन्होंने इस चैप्टर के अंदर बताया है। ओके, तारीख 27 में, ओके 27 में और 1994, ओके सॉरी 1997, 4 कैसे हो गए ये, 1997 वेळ सकाळी सहा ते साढ़े नौ, ओके तो सौ, सिक्स ओ क्लॉक से साढ़े नौ बजे का टाइम था, उस वक्त की वो घटना बता रहे हैं। 27 मई 1997 को ये उन्होंने मतलब, अ, एक्सपीरियंस किया, तो वो एक्सपीरियंस को पूरी अच्छी तरीके से बता रहे हैं, मतलब तारीख और टाइम और कौन सी जगह है, उन लोग ने लेफ़्ट लिया, राइट लिया, इधर देखा, ऊपर देखा, नीचे देखा, दाएँ मुड़ा, बाएँ मुड़ा, ओके तो ये सारी चीज़ यहाँ पे पूरा मतलब दिया हुआ है, तो आप लोग उस चीज़ को एक्सपीरियंस करो कि आप लोग खुद वहाँ पे मौजूद हो, तो ये चैप्टर आप लोग को एकदम इजीली समझ में आएगा। ओके, तो मतलब मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया ताकि आप लोग को फिर बीच बीच में मतलब ये क्या लिखा है, ये क्या लिखा है, बार बार ये सब इतना बताने की क्या ज़रूरत है। तो ये जो चीज़ है आप लोग को अच्छे से तब समझ में आएगी जब उनके एक्सपीरियंस को आप खुद अज्यूम करोगे कि आप अतुल धामनकर हो। ओके, तो ये यहाँ पे बताया है कि 27 मई 1997 की बात है, वेळ हो रहा था, टाइम कितना बताया उन्हें, सुबह सुबह छः बजे से लेके साढ़े नौ बजे के बीच, यानी कुछ छः से सात आठ नौ, तो यानी साढ़े तीन घंटा तीन घंटे का उन्होंने पूरा एक्सपीरियंस शेयर किया है इस चैप्टर में। कोळसा परिक्षेत्र ताडोबा अंधारी व्याघ्र प्रकल्प चंद्रपूर। आज पहाटे कोळसा वन विश्रामगृहातून बाहेर पडलो। तो ये कोळसा परिक्षेत्र ये क्या है यहाँ पे, ये जो है प्लेस है। ओके, ताडोबा अंधारी व्याघ्र ये तो चंद्रपुर मतलब नागपुर में ही है, Maharashtra के अंदर ही आता है। तो वहाँ की बात बता रहे हैं कि ये जो वो, वो टाइम पे 27 तारीख 1997 मई में वो सुबह छः बजे उठ के कहाँ विश्राम गृहातून मतलब गेस्ट हाउस के बाहर आए, जहाँ पे वो आराम कर रहे थे। रात भर सोए, पूरा आराम, थकान खत्म हो गई, फिर वो बाहर आए छः बजे। ओके, गावातून टोंगे वनरक्षक आणि त्यांचा सहकारी वनमजूर येताना दिसले। वनरक्षक येताच आम्ही डावीकडे जाणारा झरी रास्ता धरलो। ओके, तो गांव के अंदर, गांव का जो रास्ता है वहाँ से सामने से कौन आ रहा था, टोंगे। टोंगे कौन है, वनरक्षक। वनरक्षक मतलब जो फॉरेस्ट ऑफिसर जो मतलब देखभाल करता है फॉरेस्ट की, तो वो सामने से आ रहा था और उसके साथ में उसका वन मजदूर। वन मजदूर उनका जो दोस्त होगा, कलीग होगा, जो उनका हेल्पर होगा, जो वनरक्षक है, तो वो उनके साथ आ रहा था। और जैसे ही वो आए तो उसके बाद में ये तीनों जन मिलके डावी कड़ा, डावी कड़ा मतलब लेफ्ट साइड, तो लेफ्ट साइड वो झर, झरी, झरी मतलब झरने का उन्होंने रास्ता पकड़ा, धरला मतलब पकड़ा, ठीक है, जाने लगे उस साइड। समोर चालणारी वनमजूर अचानक थबकला। तो जो सामने से जो वन मजदूर आ रहा था, वन मजदूर मतलब वन, वन मतलब क्या होता है, फॉरेस्ट, तो मजदूर मतलब मजदूर, ठीक है, लेबर। तो फॉरेस्ट का जो लेबर था, जो वहाँ पे कामकाज करता था, लकड़ियाँ वगैरह काटता था, जो भी करता था, वो वहाँ से सामने से आ रहा था और वो आते आते अचानक से रुक गया। थबकला मतलब रुक गया। मी प्रश्नार्थक नजराने पाहिले तर त्यांना रस्त्याकडे बोट राखला। नुस फिर क्या दिया है, नुकत्याच नुकत्याच गेलेल्या एका मोठ्या बिबट्याची ताजी पावलं तिथे उमटली होती। हा एक नर असून आम्ही पोहोचण्यासाठी पोहोचण्यास तासभराच्या आधीच इथून गेला असावे। मी चौफेर पाहिले पण मला तरी काही दिसलं नाही। तो अभी यहाँ पे क्या दिया है कि जो उन्होंने क्या किया, प्रश्नार्थक नज़रों से उसको देखा, मतलब क्वेश्चन मार्क के मतलब अरे बाप रे ये क्या हो गया, तो एकदम मतलब कुछ पता नहीं है वैसा क्वेश्चन मार्क इससे उन्होंने देखा। तो तब क्या हुआ, जो वो सामने वाला जो आ रहा था जो वन मजदूर, वो एकदम अचानक से ऐसे क्यों रुक गया, वो क्वेश्चन तो आया दिल के अंदर। और साथ में साथ ही साथ उसने क्या किया, बोट दिखाया। बोट मतलब ऐसा उंगली दिखाया, कोई इशारा किया उसने। तो नुकत्याच, नुकत्याच मतलब जस्ट अभी गया होगा वो कोई बिबड़ा, बिबड़ा मतलब लेपर्ड, जो जो लेपर्ड है वो लेपर्ड के मतलब प्रिंट आए थे। पावल तिथे उमटले मतलब उसके जो प्रिंट है, पैर के जो पंजे है उसके वो पैर के पंजे जो प्रिंट हुए थे मट्टी के अंदर, तो वो वो सामने वाला वन मजदूर जो है वो दिखा रहा था। तो वो मतलब नुकत्याच मतलब जस्ट अभी वो बिबड़ा इधर से भाग के गया होगा, लेपर्ड जो है वो भाग के गया होगा, वो उनको वहाँ पे ऐसा लगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने 25 साल की स्टडीज़ की है तो उनको तो इतना तो पता होगा, राइट। तो वो यही बता रहे हैं कि वो जो लेपर्ड है जस्ट अभी तासभर, तासभर मतलब यहाँ पे दिया है ना तासभर आधीच, तो मतलब एक घंटे पहले ही कुछ यहाँ से गुजरा होगा। और हम लोग ने चारों, मैंने क्या किया, चारों तरफ देखा, बट वो बिबड़ा जो है वो मुझे दिखाई नहीं दिया। बिबड़ा मतलब लेपर्ड। आगे बढ़ते हैं। अचानक मला जंगलाच्या कोपऱ्या, कोपऱ्यावर मतलब कॉर्नर, अचानक मला जंगलाच्या कोपऱ्यावर थोडीशी हालचाल जाणवी जाणवली। मी सगळ्यांना हातानंच थांबवायची खूण केली। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बता रहा है कि अचानक मुझे जंगल के जो कॉर्नर है वहाँ पे थोड़ी सी मूवमेंट दिखाई दी, है ना, ऐसा हलचल दिखाई दी कि वहाँ पे कुछ है करके। ओके, तो मैंने सबको क्या किया, हाथों से ही थांबण्यास खून केली। खून केली का मतलब मर्डर नहीं किया, मतलब खून केली मतलब इशारा किया मैंने। ओके, कि मतलब रुक जाओ। ओके, सबको सावधान किया। दुर्बीण डोळ्याने लावल्यावर ती हालचाल स्पष्ट झाली। तिथे एक तेंदूच्या झाडाखाली बांबूमध्ये बिबळा बसला होता। तो यहाँ पे क्या बताया है कि मतलब मैंने दूरबीन लगाया, मैंने बाइनाकुलर्स लगाया आँख को, तो जो मोमेंट जो हिल रहा था, कुछ ऐसा कुछ हुआ था वहाँ पे वो कोने के अंदर, तो वो मुझे दिखाई दिया साफ साफ, क्योंकि दूरबीन से कितना भी दूर का होगा वो हम लोग को अच्छे से दिखाई देता है, है ना दोस्तों। तो यहाँ पे वही बताया कि वहाँ पे एक तेंदूचा झाड़ खाली, तेंदूचा झाड़ खाली मतलब एक वनस्पति का ट्री था, तो उसके ठीक नीचे ही एक बाम्बू वगैरह मतलब जो है वो थे, बाम्बू का जो ट्री था वो वो वहाँ था, और वहाँ पे एक बिबड़ा बसा हुआ था। बिबड़ा मतलब लेपर्ड बसा हुआ था। तो शायद से वो जो भागा था वही लेपर्ड होगा, या फिर जंगल में तो बहुत सारे लेपर्ड होते हैं, तो वो होगा शायद से। ओके, तो अभी आगे देखो क्या दिया हुआ है।
पण त्याचा रंग आसपासच्या परिसर एवढा मिसळून गेला होता की ती त्याची शेपूट जर हलली नसती तर तो मला मुळीच दिला दिसला नसता। त्याची पाठ आमच्याकडे होती, त्यामुळे त्याने अद्याप आम्हाला पाहिला नव्हता। तो अभी यहाँ पे क्या दिया है कि उसका जो रंग है वो बिबड़ा है, जो लेपर्ड है उसका जो कलर था वो आसपास का जो जहाँ पे वो बैठा हुआ था उसके आसपास का कलर भी कैसा उसके उसके जैसा ही लग रहा था। जैसे एक जेबरा होता है ना, अगर मैं ब्लैक एंड वाइट अगर मेरे घर के अंदर कलर कर दूँ और घर के अंदर जेबरा को खड़ा कर दूँ तो मुझे जेबरा दिखेगा नहीं। तो वैसे ही वो जो बिबड़ा था वो मतलब ऐसी जगह बैठा हुआ था कि उसका आसपास का वातावरण का कलर सेम मैच कर रहा था वो बिबड़े के कलर के साथ में। अगर उसकी शेपुट, शेपुट मतलब क्या, उसकी जो टेल है वो अगर हिलती नहीं थी तो मुझे पता भी नहीं चलता था हम लोग को कि वहाँ पे बिबड़ा बैठा हुआ है, लेपर्ड बैठा हुआ है। ओके, तो यही बताया हुआ है। तर तो मला मुळीच, मुळीच मतलब बिल्कुल, बिल्कुल भी पता नहीं चलता था। ओके, ये बताया गया है। तो वही बता रहे कि त्याची पाठ आमच्याकडे होती, तो उसकी जो बैक है, उसकी जो पीठ थी वो हम लोग के तरफ थी, इसके लिए उसने हमें अभी तक के नहीं देखा था। अद्याप मतलब अभी तक के नहीं देखा था। पण तेवढ्यात टोंगे वनरक्षक पाया एका वाळक्या काठीवर पडला आणि कट्ट असा आवाज आला। तिखट कानाच्या बिबळ्याने तो आवाज ऐकताच वळून पाहिला आणि एकाच झेपेत तो जंगलात अदृश्य झाला। अभी यहाँ पे क्या दिया हुआ है देखो, अभी वो जो वन रक्षक उनके साथ में आया था टोंगे, टोंगे कौन, जो वन रक्षक जो फॉरेस्ट ऑफिसर है वो आया था। तो वो वन रक्षक का पैर कहाँ चले गया, चलते चलते एक वाड्या वाड़क्या काठीवर, वाड़क्या काठीवर मतलब, वाड़क्या काठीवर मतलब होता है ये सूखी लकड़ी होती है ना, अभी ये जंगल है तो जंगल में तो मतलब लकड़ी तो होगी, तो वो लकड़ी के ऊपर उनका पैर चले गया तो कट करके आवाज़ आई। तो अभी वो तिखट कान, तिखट कान मतलब उसके कान पे मिर्ची नहीं लगी हुई थी, वो जो बिबड़ा था उसके कान जो एकदम एकदम शार्प थे। आपने देखा होगा कि कोई भी कुत्ते के पास से ऐसे जाते होंगे अगर हम लोग चल के, तो वो डॉगी के जो कान है वो फटाक से खड़े हो जाते हैं। तो वही बोल रहे हैं कि जो जानवर के कान जो है वो बहुत स्ट्रांग होते हैं, भले ही वो मुंह से ज़्यादा हम लोग को बात नहीं कर सकते हो, मुख्य जानवर है, बट हम लोग उनके कान जो है वो बहुत स्ट्रांग होते हैं। तो यही बताया कि उनका जो पैर का जो लकड़ी के ऊपर पड़ा तो उसका आवाज़ आया, वैसी वो बिबड़ा जो है उसकी आवाज़ सुनते ही एकदम से भाग गया और अदृश्य झाला मतलब इनविजिबल हो गया। आगे बढ़ते हैं अभी हम लोग।
ठीक है। बिबट्याची निरीक्षणाची चांगली संधी हाता हाताची गेली म्हणून मी हळहळलो। ठीक है, तो निरीक्षणाची मतलब का क्या होता है, निरीक्षणाची चांगली संधी मतलब जो है चांस, कोई गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहती है ना कि मतलब उस उनको कैसा है अभी ये तो मतलब लाइक वन्य जीवी के मतलब संशोधक है, राइट। तो वो जो वाइल्ड लाइफ रिसर्चर है तो उनके तो दिल के अंदर रहता है कि अलग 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 जानवरों को देखो। तो ये जो हमारे अतुल धामनकर है उनको उसको करीब से देखने की आशा थी, मगर उनको कैसा लगा, एकदम दिल से एकदम ये हो गया, उनका दिल एकदम छोटा हो गया। क्यों? क्योंकि उनको सामने से देखना था। टोंगे यांना शर्मिंदा झाल्यासारखे वाटलं, आम्ही लगेच पुढे निघालो। ठीक है, तो मतलब जो टोंगे वन रक्षक का पैर जिनका लकड़ी के ऊपर गिर गया था उनको भी गिल्टी फील हुआ। क्यों? क्योंकि उनकी वजह से सबने जो है वो बिबड़ा जो बैठा हुआ था, जो लेपर्ड बैठा हुआ था, उसको वो देख नहीं पाए। थोड्याच अंतरावर रायबाकडे जाण्याचा रास्ता उजवीकडे वळत होता। तो उन्होंने आगे चलना स्टार्ट किया। आम्ही लगेच, लगेच मतलब फटाफट, जैसे अभी वो मतलब वो बिमड़ा भाग गया तो अभी क्या करेंगे वहाँ पे खड़े रह के, है ना। तो उन्होंने आगे चलना स्टार्ट किया और थोड़े से अंतरावर मतलब थोड़े से डिस्टेंस पर, और जो रायबाकड़, रायबाकड़ मतलब प्लेस है एक, तो वो प्लेस पे उन लोग ने उजवीकड़, उजवीकड़ मतलब राइट हैंड साइड वो लोग चल पड़े। तो रास्ता धरला आणि जंगलाचे आणखीन दाट झाल्यासारखे वाटलं। तो वो रास्ता जैसी पकड़ा तो जो जंगल था वो आणखीन मतलब और भी दाट झाल्यासारखे मतलब और भी ज़्यादा घना लगने लग गया। इथं दोन तीन नाले असल्यानं झुडपांची दाटी जास्तच जाणवते, तसं तसंच त्या नाल्यामध्ये थोडं पाणी साचून राहता राहत असल्यानं तिथे कुठलेही वन्य प्राणी दिसण्याची शक्यता होती। त्यामुळे आता सावधानपणे पावल टाकणे आवश्यक। तो ये क्या बोल रहे हैं कि यहाँ से जो थोड़े ही आगे जो है दो तीन नाले, दो तीन नाले मतलब ऐसे छोटे से स्ट्रीम है, ओके। तो वो चीज़ देखना है और वहाँ पे क्या है वो नाले जो है वो जो पॉन्ड जो स्ट्रीम है, राइट, वहाँ पे जो बुशेस वगैरह है, झुडपाची दाटी, तो मतलब ऑफ कोर्स ये इतना बड़ा जंगल है तो वहाँ पे बुशेस होंगे, है ना, बहुत सारे मतलब जो झाड़ वगैरह है वो उसके सूखे सूखे पत्ते होंगे। तो यही सारी चीज़ देख के क्या बोल रहे हैं, वो जो नाले के अंदर पानी पीने के लिए बहुत सारे जानवर आएंगे, तो यही चीज़ की बहुत ज़्यादा चांसेस थे। और दूसरी चीज़ वहाँ पे हमें कैसा जाना है, एकदम सावधानी से। अगर ऐसा आवाज़ करते करते चिल्ला पुकार करते करते गाना गाते गाते जाएंगे तो क्या हो जाएगा, जो एनिमल को उनको देखना है, उनको देखने के लिए नहीं मिलेगा फिर, है ना? तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा। तो हर एक पैर जो है वो बहुत सावधानी से और स्लो स्लो रखना है ताकि उसकी आवाज़ नहीं आए। अगर आवाज़ आएगी तो जो जानवर है वो लोग भाग जाते हैं। आगे आगे। कालच संध्याकाळी विश्रामगृहावर गप्पा मारताना टोंगा टोंगेनी मला त्या परिसरात चार पिल्लं असलेल्या वाघिणीबद्दल सांगितले होतं। तेव्हापासून मला कधी तिथं जातो असं झालं होतं। तो अभी जो हमारे अतुल धामनकर है वो एक दिन पहले की बात कर रहे हैं। यहाँ पे वो बता रहे हैं कि कुछ एक दिन पहले ही जो टोंगे जो वन रक्षक है उसने जो है इनको बताया था, उन्होंने बोला था कि मतलब गप्पे मारते हुए, मतलब ऐसी मस्ती मस्ती में अपन बोलते हैं ना, तो जो गॉसिप करते हुए उन्होंने क्या बताया था कि मतलब ये जो नाला है जहाँ पे हम लोग अभी चल पड़े, तो वो नाला जो है उसी के आसपास जो है एक शेरनी रहती है अपने चार बच्चे को लेके। तो ये जो अतुल धामनकर है उनके मन में एकदम उत्सुकता आ गई कि अरे यार यहाँ पे हम लोग जाएंगे तो अभी मुझे देखने के लिए मिलेगा। तो वो एकदम उतावले एकदम बावरे हो गए उसको देखने के लिए, टाइगर के बच्चों को। ओके, आगे बढ़ते हैं। प्रचंड उष् उष्णतेचे दिवस असल्यानं वाघासारखे जानवर जनावर पाण्याच्या आसपासच वावरतं. तसातच लहान पिल्लं असल्यानं या वाघिणी त्यांना पाण्यापासून जास्त दूर नेन नेनके नेणं देखील शक्यता नव्हते. पण लहान पिल्ल्यासी आ पिल्ला अस असणारी वाघिणी ही जंगलाची सगळ्यात धोकादायक जानवर, ठीक है, जनावर, मराठी में जनावर बोलते हैं, hindi में जानवर बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पे यही लिखा है कि मतलब प्रचंड उष्णता, मतलब प्रचंड मतलब बहुत ही गर्मी का दिन था, राइट। अभी ये कभी की बात करें, अभी हम लोग ने स्टार्टिंग में ही पढ़ा 27 में, तो 27 में जो होता है वो आखिरी महीना होता है गर्मी में ऑलमोस्ट, है ना। तो जो गर्मी का जो वक्त रहता है वो टाइम पे तो बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है। तो ये यही बता रहे कि उस वक्त जो है बहुत ज़्यादा गर्मी थी, है ना। और उस वक्त जो गर्मी के टाइम पे जो चार चार बच्चे की जो माँ है, जो शेरनी है, है ना, ये तो अभी इसके अंदर ए, तीन ही शेर दिख रहे हैं, एक शायद से है ना पीछे छूट गया होगा या फिर बनाया नहीं है ड्राइंग में। तो यही चीज़ बताया है कि मतलब वो जो शेर को लेके वो ज़्यादा दूर दूर तक के नहीं रह सकती ना उनके बच्चों को लेके, क्योंकि उसको बार बार पानी पीने के लिए आना पड़ता होगा, इसलिए। ओके, तो वही ऊपर से ये कि वो चार बच्चे की माँ है और कोई भी जानवर हो, वो अपने बच्चे को बचाने के लिए, उनको सिक्योर, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए सामने वाले इंसान की जान ले भी सकता है। अगर वो अगर वो माँ कमज़ोर है तो अपने बच्चे को मरता हुआ नहीं देखेगी, खुद मरेगी। और ऊपर से ये तो शेरनी है, ये तो मरने वाली नहीं है, मारने वाली है, राइट। तो ये जो है बहुत ही धोखादायक जानवर बोला गया इनको। क्यों? क्योंकि शेरनी सबसे स्ट्रांग होती है, है ना, और ऊपर से वो चार चार बच्चे की माँ है, तो उनको लेके वो बहुत पॉजिटिव रहेगी और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांगनेस दिखाएगी। अगर सामने जो कोई भी आएगा उसको एक बार भी नहीं सोचेगी कि मैं उसके ऊपर झपटूँ क्या नहीं झपटूँ, मारूँ क्या नहीं मारूँ। ओके, तो चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग इसके बारे में। पिल्ल्याच्या सुरक्षेसाठी ही सजग आई कोणाची जीवन देख देखील घ्यायला मग पुढं बघत नाही। तो अभी जो मैंने बताया वही कि मतलब एक बार भी वो सोचेगी नहीं, अगर सामने अगर कोई आया तो उसकी संरक्षणासाठी, संरक्षणासाठी मतलब संरक्षणासाठी सजग मतलब वो इतनी एक्टिव रहेगी कि मतलब एक सेकंड हम लोग को भी सोचने का वक्त नहीं मिलेगा। आप लोग को तो मालूम है, आप लोग ने पिक्चर में देखा होगा राइट, कि मतलब शेरनी जो है वो कैसा झपटा करती है, और डिस्कवरी चैनल पे भी आपने देखा होगा। त्यामुळे सुकलेले सुकलेल्या नाल्यात उतरताना माझ्या मनावर एक अनामिक दडपण आला होता। तो ये बता रहे कि मतलब वो वहाँ पे जाने के टाइम पे उनकी जो फीलिंग्स थी वो एकदम अभी लो लेवल हो गई। क्यों? क्योंकि वो चार बच्चे की माँ है और अगर कभी उनको मार देगी तो ये सारी जो फीलिंग्स है वो थोड़ा सा पैनिक हो गए। ओके, तो ऐसा दडपण मतलब ऐसा बता रहे कि उनकी फीलिंग्स कैसी हो गई, एकदम लो हो गई, वो एकदम ज़्यादा सोच में पड़ गए, जाओ के नहीं जाओ, जाओ के नहीं जाओ, बट उनको देखना तो था और ऊपर से वन रक्षक साथ में था राइट। तो जो फॉरेस्ट ऑफिसर है उनके पास तो वेपन्स वगैरह सारी चीज़ें होती है, ठीक है, बड़े से बड़े जानवरों को डराने के लिए। तो लोग आगे चल पड़े, ये तो सिर्फ उनके मन में विचार आ रहे थे तो उन्होंने स्पष्ट किए, बट ऊपर से वो वन आ, उन्होंने जो है ट्वेंटी फाइव ईयर्स पूरे निकाले स्टडीज़ करते हुए, तो उनको ये अच्छी चीज़ तरीके से पता है कि मतलब जानवर कब झपटेगा, कब मारेगा, कब नहीं मारेगा, कब एंगर में होगा वो, तो वो उस चीज़ को कंट्रोल कर लेंगे वो चीज़ों को। तो फाइनली उन्होंने बताया कि उनकी फीलिंग वहाँ पे कैसी थी कि वो बहुत लो फील कर रहे थे और वो बहुत पैनिक हो गए थे थोड़ा सा। ओके, दहा बारा पावलांचा चाललेलं चाललेलो असू मला नाल्यातील ओलसर चिखलात माझ्यासारखे माझा मांजरापेक्षा ओके मोठ्या आकाराची अनेक पावल उमटलेले दिसली। समझ में आया? तो उनको अभी स्टार्टिंग में तो बिमड़ा का एक ही पैर दिखा था, मगर यहाँ पे जो आ, क्या बोलते रे, मतलब चिखलात, चिखलात मतलब दस बारह पैर लोग चले, ओके, दहा बारह यहाँ पे दिया ना, दहा बारह पावलांचा चाललेला असू, तो दस बारह स्टेप चलने के बाद में ही उनको एक नाले के करीब करीब जहाँ पे चीकड़ होता है, ऑफकोर्स ये पानी की जगह है, वहाँ पे थोड़ा दूर दूर पे कैसे चीकड़ वगैरह होगा, तो वहाँ पे चीकड़, तो मांजरापेक्षा, मांजरापेक्षा मतलब तो बिल्ली जो होते हैं वो बिल्ली से के जैसे एकदम बिल्ली से भी थोड़े बड़े बड़े ऐसे पैर दिखने लगे। तो ये बहुत सारे उनको अनेक पावल, अनेक पावल मतलब बहुत सारे अलग अलग फुटप्रिंट वहाँ पे दिखाई देने लगे, ठीक है, उतने पैरों के निशान बहुत ज़्यादा दिखाई देने लगे। मी झटकन पुढे जाऊन वागून बघितलं, तो उन्होंने फटाक से आगे गए। अभी वो 25 साल स्टडी किए तो वो कितना भावुक होंगे ये सारी चीज़ को देखने के लिए। तो वही बता रहे कि वो कैसे एक, एक सेकंड भी उन्होंने नहीं सोचा, फटाक से आगे चल पड़े। और या पिल्ल्यांचा पाऊल खुणा होत्या, तो उन्होंने एकदम अंदाज़ा लगा लिया कि ये जो शेरनी थी उस शेरनी के इनको ये जो है पैरों के निशान मालूम हुए कि ये जो शेरनी है उसके जो चार बच्चे हैं उसके ही अनेक अनेक पावल उमटले हुए हैं, उसके ही अनेक अनेक पाव, पाँव जो है उसके मार्क वहाँ पे आए हैं। त्या पग मार्का मार्कड़, ठीक है, पग मार्कड़ मतलब जो पैरों के निशान है, फ्रंट, प्रिंटेड फुटप्रिंट्स, ओके, जो बेबी के जो टाइगर है उसके लेग के फुटप्रिंट है, उनकी बात हो रही है। बघून लक्षात आला, तो लक्षात मतलब उनके ध्यान में आया कि ते काल रात्रीचे आहेत। अभी वो आ, मतलब इतने ज़्यादा मतलब ख़राब नहीं हुए थे क्योंकि वहाँ से कोई और नहीं गुजरा होगा, तो उनको मालूम पड़ा कि ये जो पैरों के निशान है वो उसको ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, ये कल रात के ही फुटप्रिंट्स है। ओके, याचा अर्थ स्पष्ट होता। ओके, वाघिणी अद्याप आपल्याला पिल्ल्यास, पिल्ल्यासिंह याच परिसरात वावरत होती। जैसे वावरत का मीनिंग मैंने आप लोग को बताया कि वहीं पे घूमना फिरना उसका लगा रहता था वो नाले के आसपास में, तो वहीं कहीं रहेगी। तो इनका अंदाज़ा ठीक गया कि मतलब ये जो शेरनी है अपने बच्चे को लेके यहीं कहीं अभी भी घूम रही होगी। आता मी ती पिल्लाला बघायला चा चांगलाच अधीर झालो, है ना, अधीर झालो आप लोग ने गाने में सुना होगा, है ना, झिंग झिंग झिंगाट के अंदर। तो यही सारा यहाँ पे बताया कि वो मतलब एकदम बावरे से हो गए, एकदम उतावले से हो गए कि मतलब मेरे को अब तो देखना ही देखना है इस बच्चों को, अब मैं इनको देखे बिना घर नहीं जाऊंगा, ऐसा उनके मन में विचार आने लग गए। इतीन सुमोर, इतीन सुमारे, सुमारे, सुमारे मतलब करीब करीब शंभर, शंभर सव्वा सौ सव्वासो पा पावलावर नाल्यात थोडंसं पाणी असल्याचे मला माहितीच होतं. ही वाघिणी तिथेच सापडण्याची शक्यता होती। अभी शंभर मतलब सौ, तो सवा सौ मतलब क्या, शंभर सवा सौ मतलब एक सौ पंद्रह। एक सौ पंद्रह स्टेप्स अगर हम लोग करीब करीब चल के जाएंगे तो मुझे पता है, माहितीच मतलब मला माहितीच होतं मतलब मुझे पता है ये जो वाघिनी है वहाँ पे ही सापडण्याची शक्यता मतलब वो वहीं पे पाई जाएगी अगर हम लोग करीबन 115 स्टेप्स चलेंगे तो, है ना। जैसे कि कोई भी पूछता है कि मतलब ये, ये school कहाँ पे है, कोई एड्रेस पूछेगा तो हम लोग कैसा बोलते हैं, पाँच मिनट, दस मिनट, करीब करीब पाँच मिनट में दस मिनट में आप पहुँच जाओगे। तो यहाँ पे उन्होंने भी अंदाज़ा लगाया कि 115 स्टेप चलेंगे तो आ जाएगा। ओके, तो अभी आगे देखो क्या दिया हुआ है। त्यामुळे आता तिकडं जाताना खूपच सावधानगिरी बाळगणं आवश्यक होतं। जमिनीवर सर्वत्र पानगळीमुळं पडलेलं वाळका पाचोळा साचून होता। त्यावरून पाय ना वाजता ना वाजवता जाणं ही एक मोठीच कसरत होती। तो अभी उन्होंने क्या बताया है कि जो, अ, अभी वहाँ पे जाने के लिए हमें बहुत ही सावधानगिरी करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी ये पैरों के निशान यहाँ पे मिल गए तो शेरनी आसपास यहीं पे आसपास कहीं होगी, और ऊपर से ज़मीन पर क्या है, पतझड़ है, राइट, पानगड़ी मुड़े मतलब पतझड़ है, बहुत सारे सूखे सूखे पत्ते हैं और पाचोड़ा है, राइट। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, जो मतलब ये सूखे सूखे पत्ते हैं, वहाँ पे करीब करीब में थोड़ा बहुत पानी है, तो ये सारी चीज़ के ऊपर पैर पड़ेगा तो आवाज़ वगैरह आएगी। तो एकदम स्लो स्लो जाना है, तो स्लो स्लो जाएंगे, एकदम सावधानी से रखेंगे, तो इससे क्या हो जाएगा, एकदम स्लो स्लो जाते जाते और एक्सरसाइज हो जाएगी, है ना, पूरे बॉडी की। हम लोग कोई एक ही मसल्स के ऊपर कंसंट्रेट करते हैं तो वो कैसे एकदम कड़क हो जाते हैं, तो वैसे ही उन्होंने बताया कि मतलब एकदम स्लो स्लो जाएंगे और साउंड नहीं होना चाहिए, उतनी सारी चीज़ ख्याल रखेंगे तो पूरी कसरत हो जाएगी, मोटीच कसरत मतलब बहुत बॉडी की मतलब हालत हो जाएगी वहाँ पे जाते जाते। ओके। पाणवठा जसा जवळ आला तसं माझं हृदय जोरजोरात धडू धडधडू लागलं। तो मतलब पानवठा मतलब वो जो पानी की जो प्लेस है वो जो है वो करीब आ गई है ना, जहाँ पे मतलब शेरनी आसपास कहीं एकदम करीब में ही होगी अभी तो, क्योंकि अभी जो पानी की जो जगह है वो भी आ गई है। 115 स्टेप हम लोग आगे आ गए तो करीब करीब यहीं पे होगी, इसके लिए एकदम जोर जोर से दिल एकदम धक धक करने लग गया था।
पुढे काय दिसलं दिसेल या जाणिवेनेच माझा घसा कोरडा पडला। तो माझा घसा कोरडा पडला मतलब उनका हलक सूख गया, ठीक है। तो मतलब देखो अभी मतलब वो बता रहे कितना डीप में बता रहे कि मतलब उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा। ओके, एक एक छोटी छोटी चीज़ बता रहे। इतरांचीही अवस्था अवस्था काही वेगळी नव्हती। आम्ही सगळ्यांनीच एकमेकांकडे बघत चौकस राहण्याची डोळ्यांनीच खूण करून सूचना केली। तो अभी देखो इन्होंने क्या किया सब जन ने कि मतलब उनका तो गला सूखा पड़ गया था और ऊपर से जो है इनको जो है ए, दू, एक दूसरे तरफ मतलब देख रहे थे और एक दूसरे को क्या कर रहे थे, इशारा दे रहे थे। खून सूचना के लिए मतलब इशारा दे रहे थे कि कहीं शेरनी जो है वो कहीं से भी आ नहीं जाए। तो मतलब एकदम स्लो स्लो चल रहे हैं और ऊपर से बात भी नहीं कर रहे हैं वो लोग और एक दूसरे को देख देख कर डोळ्याने आंखों से जो है वो इशारा कर रहे हैं। आता एक एक पाऊल टाकताना मनावरचं दडपण अधिक वाढत होतं। कुठंतरी झाडांच्या बुंध्याआड जांभळीच्या झुडपात लपवले लपलेली वाघिणी राग रागनात रागानं रागानं गुरगुरत क्षणार्धात अंगावर येणार। तो अभी इन्होंने क्या सोचा है कि मतलब वो जो आ, उन लोग जो स्लो स्लो चल रहे थे, अगर कहीं पे ये आसपास में अगर शेरनी झाड़ के पीछे कहीं पे बुंदिया आड़ मतलब झाड़ जो बड़े बड़े जो झाड़ होते हैं ना बहुत, और वो पतझड़ होती है, सारी चीज़ें होती है जिसके ऐसे पीछे से आगे से कौन आ रहा है दिखाई नहीं देता है। तो वही चीज़ इन्होंने बताई है कि वो मतलब झाड़ के पीछे से कहीं से इधर उधर से आ जाएगी और एकदम रागान, रागान मतलब एकदम गुस्से से गुरगुराते, गुरगुर मतलब रोरिंग करना, ऐसा करके आवाज़ करते हुए। क्षणार्धात मतलब कुछ ही वक्त के अंदर आंग के ऊपर, अंगावर येणार मतलब आंग के ऊपर वो झपटा मारेगी, असाच वाटत होता, ऐसा ही लग रहा था। वाऱ्यानं हळूच येणारी पानाची सळसळाटी देखील मोठी वाटत होती। आता जणू सगळ्या सगळा काळच थांबला असावा असे वाटत होती। तो यहाँ पे क्या बता हुआ है, मतलब वाऱ्या, वाऱ्या मतलब हवा है ना, विंड। तो एयर जो है वो उसकी तक के आवाज़ आ रही थी, क्योंकि ये लोग जो है बात भी नहीं कर रहे थे, आंखों से इशारा कर रहे थे और ना ही पैरों की आवाज़। <coughs> तो जंगल जो है वो कितना खाली होता है, राइट। तो वहाँ पे एक सुई भी आप गिरा दो तो आपको आवाज़ आएगी। तो वही इनको किस चीज़ की आवाज़ आ रही थी, ये जो पत्ते जो है और ये जो पानी है, और तो जंगल में कैसी मतलब एकदम आवाज़ आती है एकदम, तो वैसी आवाज़ आने लगी। और वो सड़सड़ देखील, तो सड़सड़ देखील उन्होंने साउंड बताया, ओके। तो ये सारी चीज़ें हो रही थी और इनके मन में चल रहा था कि वो जो है वो कहाँ से भी आ जाएगी इधर उधर से, और वो क्या किए, थाम गए। थांबला असावा मतलब वहाँ पे उन्होंने रुकना सही समझा, तो वहाँ पे वो रुक गए। ओके, <coughs> सॉरी, ठीक है। तो आ वाह, तो आ वाह करके ऐसी अचानक से आवाज़ का साउंड बताया यहाँ पे। अचानक, एक सेकेंड, अचानक नाल्याच्या पलीकडून आलेकडे या बारीक आवाजातून मी जागीच थबकलो. माझ्या अंगावर ससरू सरसरून काटा आला. एक वर्षाच्या वाघांच्या अभ्यासाने आणि अनुभव हे ठा हे ठाऊक होतं की हा वाघिणीची आवाज आहे. तो उन्होंने सिर्फ एक साल जो है कंटिन्यू किस बारे में पढ़ा था उन्होंने, वाघिनी। वाघिनी मतलब जो आ, ये है कौन, आ, शेर, शेरनी है, तो उनके बारे में उन्होंने पढ़ा था। तो वो ये चीज़ बता रहे हैं कि मतलब एक साल का जो उन्होंने सिर्फ वाघिनी के हर एक छोटी छोटी चीज़ के बारे में, छोटी छोटी चीज़ के बारे में उन्होंने पढ़ा था। तो ये बता रहे कि वहाँ पे से ऐसी आवाज़ आई जहाँ पे वो लोग रुक गए, ठीक है, डर कर, तो वहाँ पे एकदम अचानक से आवाज़ आई, जो शेरनी रोरिंग करती है नॉर्मल वाला, तो वैसी नॉर्मल आवाज़ आई। तो उनको ये समझ में आ गया, ये पक्का हो गया कि ये किसकी आवाज़ है, एक शेरनी की आवाज़ है। और उनके आंग के ऊपर कैसे गूज़बम्प आ गए। ओके, माझे अंगावर सरसरून काटा आला। काटा वाला मतलब ऐसा काटा नहीं आ गया, समझ में आया, जो चुभाने वाला काटा है वो आंग पे नहीं आया, ऐसे जो आ, बाल वगैरह खड़े हो जाते हैं ना हाथ के, अगर कुछ एकदम ऑ मोमेंट रहेगा तो, तो वो चीज़ बता रहे वो। ओके, अब यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है। ती या आवाजांना आपल्या पिल्लांना बोलवत असावी. अचानक पाण्यात धपकन काहीतरी पडल्याची आवाज आला. तो वो जो है शेरनी क्या कर रही थी, अपने बच्चे को बुला रही थी। अपना बच्चे को मतलब वो जहाँ पे बच्चे लोग को छोड़ के गई थी, सॉरी ये तो मैं आपको आगे बताऊंगा, तो वो बच्चे लोग को बुला रही थी, तो ये चीज़ मालूम हुई उसके आवाज़ से। तो ये लोग तो जो है मतलब पूरा साल भर दिया है, तो मतलब बच्चे को कैसे बुलाती, तो उसकी रोरिंग पता है इनको, और जब एंग्री रहती है तो वो तब रोरिंग कैसा करेगी वो चीज़ पता है। तो ये रोरिंग जो थी वो कैसी थी, बच्चे को बुलाने वाली थी। ओके, तो एका पिल्लांना बाजूच्या जांभळीच्या झाडीतून थेट पाण्यात घेतली। ओके, हम लोग ज़्यादा नीचे आ गए हैं। अचानक अचानक पाण्यात धपकन काहीतरी पडला आवाज आला। मी पाण्याकडे पाहिलं आणि आश्चर्याने थक्क झालो। एका पिल्ला बाजूला जांभळ्याची झाडीतून थेट पाण्यात उडी घेतली। लगेच तिच्या पाठोपाठ उरलेली तीन उरलेली तीनही पिल्लं धपाधप पाण्यात उतरली। आईचा आश्वासक आवाज त्यांच्या करत उत्साहाच वार भरणारा ठरला होता। तो वो जो शेरनी थी वो मतलब शिकार वगैरह करके, ओके सॉरी, वो जो शेरनी थी वो शिकार वगैरह करके आ रही होगी, तो उसने मतलब अपने बच्चों को बुलाया। तो एक्साइटमेंट में बच्चे ने क्या कर दिया, फटाक से जो नाला था, जो स्ट्रीम थी, जो पानी की जो प्लेस थी, वो वहाँ पे क्या हो गया, उसने कूदी मारा। तो उसने जैसी कूदी मारा, उसके बाकी के जो तीन बच्चे थे उन्होंने भी धपाधप करके उसके अंदर कूदी मारा। और ये जो हमारे अतुल धामनकर है वो थक जाल एकदम शौक हो गए, एकदम मतलब देखते ही रह गए वो, कंटिन्यूसली मतलब देखते ही रह गए कि मतलब ये क्या चल रहा है करके। तो उन्होंने देखा तो उनको बहुत अच्छा लगा और वो देखते ही रह गए। ओके, एकदम शॉकिंग। तो ये यही बता रहे कि वो जो शेरनी थी उसकी जो आवाज़ कैसी थी, अपने बच्चों को अपने पास समेटने की, बुलाने की। ओके, तो उनको देखकर ये जो अ, पिल्ले थे वो सब क्या एकदम उत्साह, एकदम एक्साइटेड में एकदम उनके पास जाने लगे। और वो लोग बच्चे तो आप लोग को सबको पता है कि मतलब जो डॉगी या फिर किसी के भी बच्चे होते हैं तो उनके पेरेंट्स आते हैं तो वो लोग कैसे उन लोग के पास जाते हैं एकदम खेलते खेलते। ओके, अभी देखो क्या दिया हुआ है। वाघिणीच्या रात्रीच पिल्लांना नाल्या काठाच्या जांभळाची दाट झुडपात लपवून शिकारीसाठी गेली होती। या परिसरात दुसरे नर वाघ, बिबडा बिबळा, रानकुत्रा अशा पिल्लांच्या संभया संभाव्य शत्रूचा राबता होताच। तो अभी यहाँ पे क्या बताया है कि जो वाघिनी जो थी उनको उन्होंने कहाँ पे छुपा के गया था, जामड़ा, एक जो मतलब बुशेस वगैरह जो थे वो वहाँ पे उसने नदी के किनारे जो नाला है उसी के किनारे बुशेस वगैरह थे, पतझड़ थे, वहाँ पे उसने उसको छुपा के गया था वो चारों बच्चों को, जहाँ से उन्होंने जंप मारा, राइट। क्यों उसने वहाँ पे छुपाया होगा? क्योंकि जो दूसरे जो नर है, नर मतलब जितने भी मेल दूसरे दूसरे लायन है और लेपर्ड है और रान कुतरा जो जंगली जो आ, कुत्ते हैं, तो वो सब क्या करेंगे, इनको खा सकते हैं, इनको मार सकते हैं, तकलीफ़ पहुंचा सकते हैं। तो इसके लिए उसने अपने बच्चों को कहाँ छुपाया था, जामड़ा। ओके, तो वहाँ पे उन्होंने उसको छुपा के गया था।
ओके, तो अभी यहाँ पे देखो आगे क्या दिया हुआ है वो देखते हैं। हम्म, त्यामुळे तिला ही खबरदारी घेणं आवश्यक आहे होतं। वाघांच्या लहान पिल्लांना इतर भक्षकांपासून खूपच धोका असतो, त्यामुळे वाघिणीने पिल्लांच्या सुरक्षेबद्दल भलतीच दक्ष असते। तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि मतलब वो वाघिनी जो है उसको बहुत ज़्यादा डर रहता था और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रहती है अपने बच्चों को लेके, और ये होना भी चाहिए। क्यों? क्योंकि जंगल के अंदर तो मतलब कितने शिकारी आते हैं, मतलब उन लोग को उठा के लेके चले जाते हैं जाले में डाल के, और ऊपर से इतने डेंजर डेंजर जानवर रहते हैं तो वो उनको उठा के लेके जा सकते हैं और अपना पेट पूजा कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें उनके माइंड में चल रही थी कि शेरनी ये सब सोच रही होगी, इसलिए उन्होंने जो ट्री था वो उसके अंदर उसने छुपा के गई थी। ओके, तो ये चीज़ बताइए। और अभी उसके बाद में वो क्या बोल रही है कि मतलब वो, आ, ये जो भक्षक पासून, भक्षका पासून मतलब वो जो, आ, एकदम राक्षस के जैसे जानवर है तो उनसे उनको धोखा है वो बच्चों को, इसके लिए उसने वहाँ पे छुपाया था। तो उसकी सुरक्षा करने के लिए उन्होंने ये चीज़ उसके अंदर उनको नज़र आई कि उनको इतना अलर्टनेस है, इतना मतलब केयर करती है एक माँ अपने बच्चों को। ओके, तो ये चीज़ उन्होंने वहाँ पे देखा। आता ती रात्रभर जंगलात फिरून पिल्लाजवळ परत आली होती। आईच्या हाक ऐकताच अजूनवर अजूनवर दडून बसलेली पिल्लाने खेळकरपणे तिच्यासारखे झोपवली होती. तेवढ्यात नाल्याच्या डावीकडे विरळ बांबूमधून मला वाघिणी येताना दिसली. ती सरळ सरळ पाण्याजवळ आली आणि वळून पाण्यातील बसली. रात्रभरचा वाटला वाटचालीने थकून ती विश्रांती घेत होती. अभी यहाँ पे क्या बताया उन्होंने कि मतलब वो कहाँ से आ रही थी, वो जो डावी कड़े, डावी कड़े लेफ्ट साइड के इसके नाला जो था उसके लेफ्ट साइड से आ रही थी। किसके पास आ रही थी? अपने बच्चों के पास। तो आवाज़ आने के जो उसने जो रोरिंग किया और ये बच्चे लोग ने मतलब ये किया, जंप मारा, तो उसके पहले की बात बता रहे हैं कि ये जो वाघिनी है वो रात भर क्या की होगी, जंगल में फिरी होगी, और वो जंगल में फिरने के बाद में अभी आई है। और जंगल में वो क्यों फिरने गई होगी? क्योंकि वो खाना लाने के लिए शिकार के ऊपर गई होगी, अपने बच्चों की भूख मिटाने के लिए उसने शिकार करने के लिए गई होगी। अभी वो जंगल में रात भर घूम के, रात में घूमी ताकि उसके बच्चे आराम से सो पाए और कोई जंगल में कोई परेशान ना करे। तो ये चीज़ देखने के लिए ये चीज़ देखा उन्होंने कि मतलब ये रात भर ये जो जानवर है बेचारी वो गई और शिकार भी करके आके अभी थक के आके यहाँ पे बैठी है, ओके। तो वैसे ही बच्चों ने जंप वगैरह मारा और वो उसके पास में जाने लगे एकदम प्लेफुल मूड में, ओके, एकदम खेलते हुए। तो ये चीज़ उन्होंने यहाँ पे बताया है। और वो जो रात भर थक चुकी थी और वो यहाँ पे पानी के पास, पानी में आके बैठ गई नाले के पास, ओके, जो नदी थी वो। त्यातील एका पिल्लाने तर वाघिणीच्या पाठीवरच उडी घेतली, पण तिथून पण तिथून घसरल्याने घसरल्यान ते धपकन पाण्यातील पडलं। तोंडावर पाणी उडताच वाघिणीने मंदपणे गुरगुरणे नापसंती व्यक्त केली, पण पिल्लांना त्याच्याशी काहीच देणघेण नव्हते। त्यांचा आईच्या भोवती जबरदस्त दंगा धोपा शुरू झाला। तो अभी यहाँ पे क्या बताया है कि वो जो आके बैठी पानी में, वैसी उसके बच्चे ने जो है जंप मारा नाले में और सारे बच्चे उसके करीब करीब आ गए। और एक बच्चे ने क्या किया, जो शेरनी बैठी थी उसके बॉडी के ऊपर ही जोर से जंप मारा। बॉडी के ऊपर जोर से जंप मारा तो वो घसरते हुए मतलब फिसलते हुए नीचे गिर गया। कहाँ गिरा? वो पानी में बैठी थी शेरनी, तो पानी के अंदर गिर गया। तो पानी में वैसी गिरा जैसी, तो पानी जो है शेरनी के आंग पे आया। तो शेरनी के आंग पे आया तो उसने मतलब नापसंदी व्यक्त केली। तो गुरगुराने ने नापसंदी व्यक्त केली मतलब उसको पसंद नहीं आई वो चीज़ और वो वापस से रोरिंग की, तो मतलब अपने बच्चे को चिल्ला रही थी। पण पिल्लांची त्याची काही देणघेण नव्हते, मतलब उनको कुछ लेना देना नहीं था। और उन्होंने क्या किया, अपनी जो दंगा धोपा है, जो मतलब मस्ती करते हैं बच्चे, है ना, जैसे कि मतलब भाई बहन जैसा मस्ती करते हैं, वैसा वो एकदम मस्ती करने लग गए, एकदम ज़ोरों ज़ोरों से एकदम, ओके। तो ये चीज़ बताई उन्होंने कि मतलब उनको तो कुछ लेना देना नहीं है, मम्मी कितना भी चिल्लाए, है ना, हम लोग कैसे एकदम एक दूसरे को मारते हैं, अपनी बहन को और अपने भाई को मारते हैं, मस्ती करते हैं, एक दूसरे की चोटी खींचते हैं, है ना, कान खींचते। तो ये सारी चीज़ जानवरों में भी उन्होंने वहाँ पे देखी कि मतलब ये पिल्ला जो है, ये जो पिल्ले हैं, ये चारों के चारों वो माँ की आवाज़ को अनसुना करके लड़ रहे हैं, ओके। साधारण कुत्र्यापेक्षा लहान आकाराची ही पाच महिन्यातून पिल्लं होती। या वयात लहान मुले जशी खेळकर असतात तशीच ही खेळकर होती। एकमेकांचा पाठलाग करण, मारामारी करण, पाण्यात उड्या घेण्याचे असे खेळ सुरू झाला। तो ये दो लाइन में क्या बताया है कि मतलब साधारण जो कुत्ता होता है, कुत्रा मतलब जो कुत्ता जो लहान वो उनकी जो साइज़ होती है करीब करीब, तो ये पिल्लों की भी साइज़ पाँच महीने में ही, जो ये पिल्ले थे वो पाँच महीने के थे, बट ये डॉगी के जैसे उतने हेल्दी हेल्दी दिख रहे थे। ओके, और इतनी मेहनत, इतनी आ, मतलब मस्ती कर रहे थे वो लोग फाइव मंथ के रहने के बाद में। ओके, तो ये एज में जो पाँच छः साल के जो बच्चे होते हैं, जो मतलब अपनी आ, मस्ती में ही जो मतलब मगन रह के खेलते हैं, तो वैसा ये जो है पिल्ले वो भी खेल रहे थे। और देखते ही देखते उन लोग का मारा मारी का एक दूसरे के ऊपर पंजा मारते हैं, दांत से ऐसा पकड़ते हैं, वो सारी चीज़ें स्टार्ट हो गई। और वो लोग पानी वगैरह के अंदर भी ज़ोर ज़ोर से ज़ोर ज़ोर से जंप मार रहे थे। और पाठलाग कारण, पाठलाग करण मतलब एक दूसरे का पीछा करते हैं ना, भागते भागते एक दूसरे का पीछा करते और काटते और ऐसा सो जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे उनको देखने के लिए मिली। किनको देखने के लिए मिली? तो अतुल धामनकर। बहुत थोड़ा सा बाकी है। ओके, मध्येच आई वळून एखाद्या पिल्ला माया मा, मायेने चाटत होती। तो एक जो पिल्ले को उसकी माँ क्या कर रही थी, चाट रही थी। चाटते कब है जानवर? जब उनको कुछ घाव लगता है या फिर उनको साफ करना होता है, क्योंकि उनकी जो ज़बान है उसके अंदर बहुत ताकत है, दवाई से ज़्यादा काम करती है वो। उनको कोई भी घाव वगैरह जो लगता है वो उसको चाट के साफ़ कर लेती है। तो उनकी ज़बान में बहुत ताकत हो रही है, तो वो अपने बच्चे को चाट रही थी और साफ़ कर रही थी। ओके, थोडा वेळ बसल्यावर ती पटकन उभी राहिली आणि डोके वळवून तिनं हळूच आ व आवाज केली केला आणि हा पिल्लांना मग येण्याबद्दल इशारा होता। लगेच वळून ती चालायला लागली। तो ये थोड़े टाइम तक के रुकी और उसके बाद में अचानक से फटाक से खड़ी हो गई। और डोक मतलब जो उसका जो सर है वो वळवून, वळवून मतलब ऐसा टर्न करी और वो मतलब चिल्लाई उसने अपने बच्चों को कि मतलब अभी चलो मेरे पीछे पीछे चलो, ऐसा इशारा किया उसने। ओके, और आगे चलते ही चले गई वो। हीन जंगल्यात कुत्र कुठेतरी नक्कीच एखाद सांबरा रानगवा, ओके, तो ये सब मतलब जंगली जानवरों के नाम हैं, तो जो उसको उसने जो है ऑलरेडी मार के कहीं छुपा के रखा होगा। तो ये जो शिकारी जो जानवर को ये लोग क्या करते हैं, मारते हैं और उसके ऊपर मतलब लाइक कोई खड्डे वड्डे में छुपा के आ जाते हैं, फिर बाद में उसको निकाल के खाते हैं। तो ये वही बता रहे हैं कि मतलब सांबर, रानगवा, नीलगाय, रान डुकरा, मतलब नीलगाय मतलब गाय, ओके, जो जंगली गाय होती है वो, और रान डुकरा मतलब पिग, ओके, तो मतलब जो जंगली पिग है उसका शिकार किया होगा और उसने छुपा के रखा होगा और अभी उसको लेके जा रही है। पण अशी शिकार जड नसल्या असल्यानं ती उचलून पिल्ल्यापर्यंत आणणं शक्यता नसते, त्यामुळे पिल्लाजवळ येऊन घटकाभर पाण्यात बसून तिने विश्रांती घेतली होती आणि आता ती पिल्लांना त्या शिकारीकडं घेऊन जात होती. या चार पिल्ला पिल्लासोबत स्वतःचे पोट भरण्यासाठी तिला सतत हो कोणती कोणती शिकार करणं आवश्यक होते. त्या कलेत ही चांगली पारंगत पारंगत होती. तो यहाँ पे क्या बता रहा है कि मतलब वो रात भर घूमी फिरी और आके बैठी, आराम करी। आराम करने के बाद में अपने बच्चों को जो जानवर है जो उसने शिकार करके रखा होगा वहाँ पे वो अपने बच्चे को लेके जाने के लिए चल पड़ी। ओके, तो ये यहाँ पर यही बता रहा है कि मतलब वो जो जानवर है वो अकेली नहीं बेचारी, चार चार बच्चे उसके, तो उसको कितना शिकार करनी पड़ती होगी। तो वो मतलब एकदम स्ट्रांग है, तो पूरा रात भर मतलब जागने के बाद में भी वो क्या कर रही है, अ, अपने बच्चों को लेके जा रही है अपने शिकार पर। ओके, तो उसको तो शिकार करना आवश्यक है, ठीक है। तो पारंगत मतलब पारंगत होती मतलब एकदम स्ट्रांग और एकदम माहिर हो गई थी वो मतलब शिकार करने में, क्योंकि उसको हर बार शिकार करना पड़ता होगा क्योंकि उसके चार चार बच्चे। ओके, वाघिणी नाला पार करून बांबूच्या गंजीत गंजीत पाय ठेवला. आत शिरण्याआधी तीन वळून पिल्लासोबत येत येता होत येता हेत की नाही हे पाहून घेतलं. दोन पिल्लाने त्याच्या मागोमाग मागोमाग निघाली होती, पण दोघांना अद्याप भान नव्हता. ती पाण्यातच एकमेकांशी खेळण्यात दंग झाली होती. ओके, तो मतलब वो मतलब अभी वो जो नाला था उसको बाहर ऐसा पैर रखी और वहाँ से आगे चलने लगी, तो दो पिल्ले उसको फॉलो करे, बट बाकी के जो दो पिल्ले थे वो क्या, वो ऐसे ही बैठे हुए थे, उनको कुछ अपनी पड़ी नहीं और वो अपने नाले के अंदर ही मतलब एक दूसरे से जोर जोर से लड़ रहे। त्यांना भान नव्हता दोघांना अद्याप, मतलब अभी तक क्या उनको कुछ पता ही नहीं था कि मतलब वहाँ पे क्या है क्या नहीं है करके। वो मतलब उसकी मम्मी बाहर भी निकल गई है वो चीज़ भी नहीं पता थी, वो लोग अपने ही लड़ाई में मगन थे। तो ये चीज़ उन्होंने बताया। वाघिणी परत त्यांना बोलणारा आवाज काढला. आईच्या या आवाजाबरोबर दोन्ही पिल्लांना आपला खेळ थांबवला आणि पळत सुटली. तो यहाँ पे बताया कि मतलब वो जो दो जो बच्चे पानी में अभी भी लड़ रहे थे वो मतलब लड़ते लड़ते ही रह गए और उनको कुछ पता ही नहीं था कि उनकी मम्मी बाहर चली गई। तो उसकी मम्मी ने मुंह वापस से टर्न किया और ज़ोर से आवाज़ लगाया, तो वो बच्चों को अभी पता चल गया है कि ये जो आवाज़ है वो किसकी है, गुस्से वाली है। तो वो दोनों पिल्ले फटाक से पानी से बाहर आए और उसकी मम्मी को फॉलो करने लग गए, है ना। जैसे कि आप लोग भी घर पे लड़ते होंगे और उसके बाद में एक दूसरे को मारते हैं बट कोई कुछ बोलता नहीं तब तक के कुछ नहीं है। बट जैसे ही पापा ने आवाज़ किया ज़ोर से तो वैसे ही जितना भी मार रहे हैं तो वो छोड़ देते नहीं तो उसने एक मारा है तो मेरे को चार मारना है, नहीं तो मेरे को पाँच मारना है है ना। हम लोग ऐसे भाई से बदला लेते हैं और भाई एक बहन से सब बदला लेता रहता है। तो यही बताया इसके अंदर। दोनच मिनिटांत पिल्लांना घेऊन वाघिणी जंगलात दिसेनाशी झाली। तो बाकी के पिल्लों को भी लेके, सारे चारों पिल्लों को लेके चलते चलते वो मतलब जंगल के अंदर इनविजिबल हो गई, मतलब आगे चले गई। ओके, तो मतलब इतना जल्दी जल्दी वो आगे भाग गए। आज मी वाघिणीच्या आईची एक वेगळी झलक बघितली होती। माझ्या व्याघ्र अनुभवात मोलाची भर घालणारी हा अनुभव होता। तो यहाँ पे क्या बताया है कि इन्होंने बहुत सारे एक्सपीरियंस किए, मगर ये जो झलक थी, ये जो एक्सपीरियंस था वो कैसा था, एकदम हाईलाइटेड, जैसे कि मतलब सोने पे सुहागा वाला है ना, जैसे कि चार चांद लगा दिया उनके प्रोफाइल के अंदर। तो ये चीज़ उनको अपनी लाइफ में जो है हमेशा याद रहेगी, क्योंकि एक शेरनी की सबने कैसी कहानी देखी होगी, झपटने वाली, इसको खाने, इसको, इसको शिकार करने की, ये सारी कहानी देखी होगी। बट जो अतुल धामनकर ने देखा वो क्या, एक माँ की ममता देखा, एक माँ का प्यार लाड़, जिस तरीके से वो अपने बच्चों को चाट रही थी, ये सारी चीज़ देखकर उन्होंने देखा कि एक माँ की जो ममता है वो कितनी प्यारी है, कि मतलब जानवरों के अंदर भी जो माँ होती है वो मतलब कितनी सिक्योर और कितनी पॉजिटिव रहती है अपने बच्चों को लेके। तो ये सारी चीज़ों को उन्होंने इस चैप्टर के अंदर बताया है, जो चार पिल्लों को लेकर नाले के पास रहती थी। ओके, तो आप लोग को इस चैप्टर के अंदर अभी भी कोई डाउट है, कोई वर्ड नहीं समझ में आया है, तो कम से कम कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताइए अगर कुछ डाउट्स आया है तो। अगर नहीं डाउट्स आया तो आप लोग एटलीस्ट एक थैंक्स आप लोग एक कमेंट कर दो, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं और भी वीडियो आप लोग के लिए बनाऊं। तो आप लोग इंग्लिश की और मैं बहुत सारी वीडियो अभी भी अपलोड करने वाला हूँ। Okay, there are more video there in the pipeline, I will upload it soon. Okay, तो आप लोग लगे रहो, स्टडीज़ करो, ऑल द बेस्ट, अपना ख्याल रखो। Okay, thank you so much, thank you so much for watching, bye, take care.